1620 के आसपास जहांगीर शराब और अफिम की लट के चलते दमे का रोगी हो गया था इस वज़े से उसने सल्तनत के बामडोर नूर जहां को सौब दी जहांगीर से शादी के कुछी वक्त बाद नूर जहां ने अपना पहला शाही फर्मान जारी किया जिसमें कर्मिचारियों के जमीन की सुरक्षा की बात कही गई थी इस फर्मान पर उनके दस्त खत्ते नूर जहां बाच्शा बेगम इससे पता चलता है कि नूर जहां की ताकत कैसे बढ़ रही थी मलिका हिंदुस्तान बनने के एक साल बाद उसने मुगलों और अपने पिता ग्यास बेग के खांदान के बीच रिष्टे मजबूत करने के लिए 1612 में अपने भाई असब खान की बेटी अरजुमंद बानो उर्फ मुम्तास महल का निकाह शाजाहां से करवाया लूर जहां के कहने पर जहांगीर ने अपने बेटे खुर्रम यानि शाजां को बड़ी फौज दी थी साथ ही उसने चित्तावड की चड़ाई पर खुर्रम को बेजने का सिजहाओ भी दिया जो बहुत कारगरल हुआ खुर्रम की अगवाई में दक्कन की जंगे भी लड़ी गई थी अपने सियांसन के बगल में उसका सियांसन लग़ाया उसे शाहजां का खिताब दिया नूर जहां के शाहजां से रिष्ट काफी अच्छे थे लेकिन सल्तनत का वारिस बनने की बात पर मामला भिगड गया शाहजां 1620 में लाहोर में था तब भी दक्कन में विद्रो होने लगा नूर जहां ने इसे कुचलने के लिए जहांगीर को शाहजां का नाम सुझाया शाहजां दोबारा दक्कन नहीं जाना चाता था लेकिन नूर जहां उसे जंग में उल्जाय रखना चाहती थी नूर जहां चाहती थी कि उसके दामाल शहरियार को शहंशा बढ़ाने में आसानी हो शाजहां को दक्कन में दुबारा सफलता मिली उसने अब गदी हतियाने की ठान ली इसके बाद उससे खुस्रों की हत्या कर पहले रोडे को हटाया शाजहां की बगावत से गुस्साय जहांगिर ने अपने बेटे की खिलाफी हतियार उठा लिये इधर शाजहां ने दक्कन में अपने दुश्मन मलिक अंबर ओदरपूर के राणा करंड सी और नूर जहां के भाई वो अपने ससूर असब खान को अपनी तरफ कर लिया था हलांकि यूद्ध होने पर शाजहां को जल्द ही ऐसास हो गया कि वो जीत नहीं पाएगा उसने जहागी से समझोता कर लिया इस पर नूर जहां ने उसके दोनों बेटो औरंग जेप और दारा शिको को आगरा बुलवा लिया शाजहां के पास इसके लावब कोई चारा नहीं था एक बार फिर नूर जहां जीत गई